फ्रेंड्स, अगर आप अपने इंस्टाग्राम का अकाउंट को डिलीट या फिर डीएक्टिवेट करना चाहते हो, यानी कि परमानेंट डिलीट करना चाहते हो या फिर टेम्परेरी डीएक्टिवेट करना चाहते हो, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से जो अपना Instagram Account होता है उसको डिलीट कर सकते हो या फिर टेम्परेरी डीएक्टिवेट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपको जो अपना Instagram Account है इसको ओपन करना है, ऐप में ओपन करना है। यहाँ देख सकते हो मैंने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका यहाँ दिख रहा है, आप देख सकते हो जो आपका प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर सिंपल आपको टैप करना है। प्रोफाइल के ऑप्शन पर टैप करने के बाद में यहाँ पर आपको ऊपर की साइड थ्री लाइन्स दिख रहे होंगे। तो फ्रेंड्स सिंपल आपको उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इस पर सिंपल क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या आना है, नीचे नीचे की साइड आना है और यहाँ पर नीचे नीचे आने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको हेल्प का। यहाँ देख सकते हो आप हेल्प का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड सिंपल आपको हेल्प के ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना है। हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन है, यहाँ पर देख सकते हो हेल्प सेंटर का। तो फ्रेंड सिंपल आपको हेल्प सेंटर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आपको सिंपल क्लिक करते रहना है। काफ़ी लंबा प्रोसेस है इसको डिलीट करने का, इनकी बहुत ही अंदर जाके ये डिलीट होता है। तो फ्रेंड सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पर थ्री लाइन्स वापस दिखेंगे तो आपको थ्री लाइन्स के ऑप्शन पर वापस क्लिक करना है। थ्री लाइन्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ देख सकते हो आप एक ऑप्शन है मैनेज योर अकाउंट का। तो मैनेज योर अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। मैनेज योर अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है डिलीट योर अकाउंट का। अभी फ्रेंड्स इसको वीडियो को छोड़ के मत जाना, क्योंकि डिलीट योर अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद भी डिलीट नहीं होगा आपका अकाउंट। तो सिंपल आपको पूरा वीडियो देखना है। तो डिलीट योर अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो आप तीन ऑप्शन है। यहाँ पर समझना है, तीन ऑप्शन है। एक तो है temporary deactivate your Instagram account, दूसरा है डिलीट योर Instagram Account और तीसरा कुछ इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर टेम्परेरी डीएक्टिवेट करना है या फिर परमानेंटली डीएक्टिवेट करना है। तो आपको क्या करना है, पहला ऑप्शन ही चूज़ करना है। अगर डिलीट करना है परमानेंटली तो भी पहला ही ऑप्शन, और टेम्परेरी डीएक्टिवेट करना है तो भी पहला ही ऑप्शन यहाँ पर चूज़ करना होगा आपको। तो सिंपल आपको उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर देख सकते हो नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, काफ़ी नीचे आना है। और नीचे आने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। तो ये देख सकते हो आप डिलीट योर Instagram Account, इस पर थोड़ा सा गौर करना है। यहाँ पर आपको ब्लू कलर में दिख जाएगा डिलीट योर Instagram Account, तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड जैसे इस पर क्लिक करते हो ना, तो यहाँ भी आपको कहीं भी डिलीट अकाउंट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन है एंड्रॉयड ऐप हेल्प, तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन है मोबाइल ब्राउज़र हेल्प का। पूरा आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, तो आपको सिंपल ध्यान से देखना है। तो अब आपको क्या करना है, मोबाइल ब्राउज़र हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। अब आपको क्या करना है, नीचे आना है और नीचे आने के बाद में अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको डिलीट योर अकाउंट का। यानी कि डिलीट योर अकाउंट के ऑप्शन पर अपन जैसे ही अपन क्लिक करते हैं ना, तो देख सकते हो आप जैसे ही अपन इस पर क्लिक करते हैं तो ये ऑप्शन था डिलीट योर अकाउंट वाला पेज यहाँ पर अपने सामने ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद में यहाँ पर एक क्वेश्चन है, why do you want to delete account. तो इस पर सिंपल क्लिक करने के बाद में आपको जो भी रीज़न देना है कि आप अपना अकाउंट डिलीट क्यों करना चाहते हो, तो कोई भी रीज़न दे सकते हो। रीज़न देने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं कोई भी रीज़न दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे आप कोई रीज़न दे देते हो तो यहाँ पर आपको अपना जो पासवर्ड है उसको एंटर करना होता है और यहाँ पर एक डेट मेंशन है। अगर डेट से पहले पहले आप इसको लॉगिन करते हो, जो भी आपका यूज़र नेम और पासवर्ड उसको एंटर करते हो तो आपका वापस अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो डिलीट अकाउंट दे रखा है, जैसे आप पासवर्ड एंटर करते हो डिलीट करते हो तो आपको जो अकाउंट है वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको टेम्परेरी डीएक्टिवेट करना है ना तो यहाँ पर आप देख सकते हो टेम्परेरी डीएक्टिवेट लिखा हुआ है। तो जैसे अपने इस पर क्लिक करते हैं, देख सकते हो आप जैसे अपने इस पर क्लिक करते हैं तो एक नया पेज ओपन हो जाता है जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी कुछ है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि आप अपना अकाउंट को टेम्परेरी डीएक्टिवेट क्यों करना चाहते हो और यहाँ पर आपको पासवर्ड एंटर करना है। जैसे आप पासवर्ड एंटर कर देते हो तो यहाँ पर आपको टेम्परेरी डीएक्टिवेट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे ना तो जो आपका अकाउंट है वो टेम्परेरी डीएक्टिवेट हो जाएगा। कभी भी आप इसको लॉगिन कर पाओगे, कभी भी आप इसको वापस लॉगिन करते हो तो वापस जो आपका अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने आपको दोनों बता दिए कि आप किस तरीके से तो आप अपना अकाउंट परमानेंटली डिलीट कर सकते हो और टेम्परेरी डीएक्टिवेट किस तरीके से कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.